गर्मा गर्म मिक्स भेज मसाला खिचरी सभी को पसंद आता है और ये बहुत ही स्वादिस्ट और हेल्डी बनता है तो ये मसाला खिचरी हम कैसे बनाए है ये जानने के लिए बने रही है मेरे साथ चलते हैं बनाने बहुत ही स्वादिस्ट हेल्डी मिक्स भेज मसाला खिचरी मसाला खिचरी बनाने के लिए यहां हम लिए हैं चार तड़ा की डाल यह साबुत मूंग है यह मूंग डाल है यह मसूर डाल है और यह रहर डाल है तो डाल आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं आप चाहे तो सिर्फ एक डाल से भी बना सकते हैं और नहीं, तो mix करके भी बना सकते खिचरी बहुत स्वाधिस्ट बनता है, और यहां हम लिए हैं चावल, यह खिचरी वाला चावल है, इससे खिचरी बहुत ही टेस्टी बनता है, और यहां हम कुछ भेजिटेवल लिए हैं, तो यहां हम गोभी लिए हैं, जिसे धो कर लिए हैं यह चाप लिए हैं यहां हम कुछ अद्रक लहसुन और हरी मिर्च लिए हैं और टमाटर लिए हैं तो सब़जीrence यह आप अपने हिसाबसे कम यह ज्यादा कर सकते हैं यह और भी सबदीया मिक्स कर सकते हैं तो चलिए बनाते हैं बहुत ही स्वादिस्ट हेल्दी मसाला खिच्डी। एक बॉल में हम चावल को और इन साड़े डाल को डाल लेते हैं। और इन्हें इस तरह से मिक्स कर लेंगे। और इन्हें हम पानी से दो से तीन बार अच्छी तरह से साफ कर लेंगे। चलिए अब आगे की प्रोसेस करते हैं। गैस पे कुकर चड़ा दिये हैं और अब इसमें हम डालेंगे तेल। तेल हमारा गर्म हो गया है और अब इसमें हम डालेंगे साबूत जीरां। एक तेज पत्ता, दो हरी मिर्च, एक तुकड़ा दालचीनिका इससे खिचरी का स्वाब बहुत अच्छा आता है। अब इसमें हिंग डालेंगे। घिचरी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, और ये, हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। तो अब इसमें हम गोवी डाल देंगे। और गोवी को हम अच्छी तरह से भून लेंगे। गोवी हमारा अच्छी तरा से भुन गया है और अब इसमें हम दाल देंगे अद्रक लहसुन जिसे हमने कूत लिया है और इसे भी मिला लेते हैं अध्रक लहसुन को भी घूहीं में खालका सब भुन लिये हैं गोवी के साथ और इसमें हम डाल देते हैं यह टमाटल सिशने काट लिये हैं छोटे-छोटे ट्कुरों में की करते हैं और अब इसमें हम अडम डाल देते हैं और इन सब को हम इसी तरह से मिला लेते हैं यह हमारा मसाला खिच्री बहुत स्वाधिस्ट बनता है आपको इस खिच्री में पेस्ट और हेल्थ दोनों मिलेगा तो इस तरीके से आप जरूर बनाईएगा खिच्री और अब इसमें हम डाल देंगे मसाले तो यहां हम एक चमच ह और आधा चमच से कम मिर्चा पौडर डालेंगे मिर्टीखा आप अपने हिसाब से कम या जादा कर शकते हैं लेकिन अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हो तो तीखा थोड़ा कम ही डालें और मसालो को हम अच्छी तरह से मिला लेते हैं और सब्जी Kyung के साथ मशाल को hem दाल देंगे यह चावल और दाल जिसे हमने धो कर अच्छी तरह से साफ कर लिए हैं तो अब इसे हम डाल लेते हैं चावल दाल हम डाल लिए हैं और इसे हम अच्छी तरह से मिला लेते हैं सब्जीयों के साथ इत्सबीण। ,…, ये देखिए, ये देखने में कितना खुबसूरत लग रह रहा है, और खाने में उतना ही टेस्टी और हेल्दी ही है। है अब इसमें हम पानी डालेंगे. तो खिचडी में पानी ज्यादा ही डालिएगा क्योंकि जितना चावल और डाल रहता है उससे दूगना तीगना पानी खिचडी में परता है एक गिलास बड़े गिलास से पानी हम डाले हैं और एक गिलास पानी हम और डालेंगे तो यहाँ हम दो गिलास पानी डाले हैं बड़े गिलास से यह देखिए इतना कि सारे सबजी चावल अच्छी तरह से इसके अंदर डूबा हुआ न जड़ाए तो दो गिलास पानी इसमें हम डाल दिये हैं और अब कुकर का धकन हम बंद करते हैं कुकर का धक्कन हम बंद कर दिये हैं और दो सीठी लगने तक खिच्री को हम पकाएंगे दो सीठी लगने के बाद कुछ देर तक छोड़ दिये थें खिच्री हमारी हो गई है ये देखिए कुकर का धक्कन हम खोल लेते हैं और ये हमारी खिच्री बन के तयार है बहुत ही स्वादिस्ट और हेल्दी खिच्डी बनी है तो चलिए अब इसे हम गर्मा गर्म सर्व करते हैं यह हमारा मसाला खिच्डी जो हेल्दी भी है और टेस्टी भी है यह हमारा मसाला खिच्डी बनके तयार है यह बहुत ही स्वादिस्ट बना है और इस खिच्डी को और भी टेस्टी हेल्दी स्वादिस्ट बनाने के लिए यहां हम डालेंगे एक चमच देशी घी जिससे हमारी खिचरी और भी स्वादिस्ट बनेगी और हेल्डी बनेगी तो आप भी इस तरीके से मसाला खिचरी बनाईए खाईए इंजोआई कीजिए और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक से और किजिएगा मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद